इस चन्तु का नाम है यूपेग्यूरस जन्तु का यहां डाग्राम बनावारे बच्छो इस जन्तु का सबसे पहले हम क्लासिटिकेशन पढ़ लेते हैं क्लासिटिकेशन देख लेते हैं यूपेग्यूरस को साधाराण भाशा के अंदर कॉमनली हर्मिट क्रैप के नाम से भी जाना जाता है और यह फाइलम आर्थ्रोपूरा का मेंबर है इसका जो सब फाइलम है इसका स्पेशिया प्लास जो है जन्तु की नहला पॉस्ट्रे का क् है और जीनस जो हम पढ़ रहे हैं डाइट इस यूपेग्यूरस ओकी अब हम पात फूर करते हैं इस जन्तु के हैबिट एंड हैडिट की और डिस्ट्रीशन की तो देखें यह जो यूपेग्यूरस जन्तु है बच्चों यह वर्ड वाइड डिस्ट्रीटेड अनिमल है इस हमारी जो सैंडी और मड़ी बॉटम है मराइन हैडिटेट के महां पर यह जन्तु पाया जाता है बैसिकली जन्तु जो है बच्चों यह जन्तु हमें मराइन पॉर्टम के अंदर उपस्ति जो हमारे मॉलस्टन आनिमल से स्पेश्ली क्लास गैस्ट्रोडा गैस्ट्रोडा ग ने यह जल पाया जाता है और उस चैन्प जो ट्रॉट होते हैं उनका चुक खाली उता है को और यह जन्तु जो ऑफ़ को इस होता है कि इन वराइन पॉर्टम की अहां यह जो को ने आधर सित विट एटिज के बच्चांप उख स्पाधिशन को यह च्टिए उस कोली कि ने होते हैं उन compartments के अंदर बोडी के अधिकाश भाग जो है अपना उन compartments के रखता है और टेबल वरकिंग लेक्स जो है वह इस अपर्चर जो शेल का अपर्चर है उसे बाहर लिकाले में रखता है के यह जोम घेश्ट कूर्ण के अंदर हर्मिट क्रैब जो पाया जाता है और इसी के बसूर्पर हमारा सी अनिओं podr यह बहello से Transfer भी आ वह से ऑपर हूर्미 में इस यह मह जाता है के-वर्ण यह ज न डोनों जन्तू को लावान वेद करते हैं देखिए कैसे पार्ड guit करेंए यह habitat crab जो है इस shell के अंदर क्यों रहता है क्यों क्यूंकि इसको एक्जोस्टन होता है बच्चों को बहुत ज़ता प्रजायल होता है तो अपनी बॉडी को प्रॉटक्ट करने के लिए इस shell के अंदर इस्थित होता है अपने walking legs के द्वरा यह इधर से उधर जो है अपने marine water के habitat के अंदर घती करता है जब लीज़े उबर चाहता है बच्चों तो क्या होता है सी अनिमोन भी इसके साह साहता है और ऑसी अनिमोन को जो है अपने आवास स्था परॉस्टने में किस चीज के लिए आसादी होती इसको अपना बोजयं पकड़ने में आसान हो जाता है बदले तो इस परकार के सिंवायोटिक डिलेशिव जिन इन दोनों जन्तों के तुवारा मैंटें किया जाता है है इस वायल वायट इस्टूमिट के अशली है अब हम बात करें इस जन्तों के जन्राल प्रेक्टर्टर्स की मैं तक हम लिए उन्तों कि इस ब्डबोक्ता गेट्राश मॉटेशिव बादी बदीव एंदर इलोगेटेटे होती है लेकिन और सीप्टिय कलगा होती है और यह जो हप्रमेट प्रेंग होता है इसकी बोडी काफिर रिद्यूस्ट प्रेंग की बोडि के अंदर पाए जाती है क्ई वह होती है वह dal सिफेलियो फोको क्यां फोकर फुलीच में फिल सब्सक्राज़ा है क्वेली leaders regional अब एग्जिंत टरा फलेड इगाशी विलेक्त कि रुफ पर प्र सिवेल्ब आदर जाता है जो कि इस region को cover किये लिया रहता है Cephalophorex के anterior part पर चलें तो यहाँ पर इस region के anterior part पर one pair of stout आई पाई जाती है यह compound आई होती है इसके अलावा यहाँ पर one pair of byramus एंटियूर पाई जाते हैं और one pair of uniramus एंटियूर पाई जाते हैं यह तीरो क्या है इस आंडा सिफैलिक अपर डेडेस जो कि सिफैलिक रीजन के अंदर उपस्ति होते हैं ओके सिफैलिक रीजन के नीचे हम चलें तो उसी रीजन में तुकि थॉलेक्स रीजन सिचुएट है कि उस जे सिफैलिक रीजन के साथ तो जन्तु के अंटिरियर और विडियर साइट के अंदर यहां पे फाइफ पेयर्स ओफ वाकिंग लैक्स या जीसे हम कहते हैं थॉलेसिक लैक्स पायजाते हैं इंमें से 5 पयर्स ओफ वाकिंग लैक्स में से जरच्ट डरीक्स चिलेट लैक्स में से 9 छाच्प चिलेट लैक्स ये बड़ा होता है और यह क्या काने करता है यह जो मॉलस्टन जो शैल है इस रोपोर जन्तु का शैल उसके अपर्चल को गवर करने का उसको बंद करने का पारे इसके द्वारा किया जाता है रिमेंग जो लैड्स होते है वो नॉं चाहिएंद लैग के अंदर और अन्दीन दोवार्टिव लैग्स होते हैं ये रिडियूस लैग की अदर पैए जाते हैं जनतू जो होता है भर अपर्चल स्घृत ऊइलिटंताइंreno उसकी साधसे साधसे करता है और यजख को अधिन करता है और अंतिक तो टू फोरेसिक लैक्स हैं इसके द्वारा इस शेल को ग्रिंप करने का कारे इसके द्वारा किया जाता है अब हम चलें अब्डोमन देखें जनतु को जो अब्डोमन होता है बचो वह काफी स्मूथ अब्डोमन पायजाता है ये एक कि अब्डोमन इसका थायरा ब्रुमरा इसके अब्डोमन पाया जाता है एक करकायती रिद्वारा इब्डोमन पाया जाता है होते हैं वह का कि रिदुज्ट अपशें आपडीरटेस होते हैं होगे लेकी जो अंती पार्ट है जो होते हैं घेंडेट हैं अबनाता है और लिद। इसके अंदर सेक्स जो होते हैं और डबलब में इसके अंदर टाइप आफ डबलब में पाया जाता है तो यह आज हमने ग्रूपे ग्यूरस इसको हर्मिट क्रैप भी कहते हैं उसका क्लासिफिकेशन और उसके कुछ गर्मल क्यरेक्टर्स हमने यहां पड़े हैं आपको फायर के अंदर जंदू का डाइग्राम बनाना है प्लासिफिकेशन लिखना है और इसके जर्नल क्यरेक्टर्स लिखने हैं